नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Optimistic Aspirant के Youtube चैनल पे। आज के current affair का टॉपिक है जीरा वायरस, जो रिसेंटली आउटब्रेक हुआ है इंडिया के KERALA स्टेट में। सो, चलिए डिस्कस करते हैं। जीका वायरल डिसीज ZVD, ये रिपोर्ट किया गया है पहली बार KERALA में एक मदर के अंदर। और जीका वायरस है क्या? जीका वायरस एक मॉस्किटो बॉर्न फ्लेवी वायरस है जो पहली बार आइडेंटिफाई किया गया था युगांडा में और 1947 में मंकी के अंदर। अब युगांडा, आइए देखते हैं युगांडा कहाँ पर है। ये है युगांडा, ये एक लैंडलॉक कंट्री है अफ्रीका के ईस्टर्न पार्ट में, जो साउथ में तंजानिया से घिरा हुआ है, साउथ वेस्ट में रवांडा से, वेस्ट में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो से, और नॉर्थ में साउथ सूडान से, और ईस्ट में केन्या में, केन्या से। इसके अंदर लेक विक्टोरिया भी है जो वाइट नाइल रिवर का उद्गम स्थल है। इसकी कैपिटल है कंपाला और युगांडा का करेंसी है Ugandan shilling. So Zika virus को पहली बार ह्यूमन में आइडेंटिफाई किया, किया गया था उन्नीस सौ बावन में युगांडा के अंदर ही और यूनाइटेड रिपब्लिक ऑफ तंजानिया के अंदर। जेवीडी जो है, जीका वायरल डिसीज जो है वो कॉज होता है, वायरस ट्रांसमिट होता है एक एडीज एजेप्टी जो मॉस्किटो है उसके द्वारा। ये वही मॉस्किटोज हैं, वही मच्छर हैं जो डेंगू, चिकनगुनिया और येलो फीवर के भी वायरस को ट्रांसमिट करते हैं। सो, इसका ट्रांसमिशन हुआ था उस मदर के अं-, के फेटस में प्रेगनेंसी के दौरान थ्रू सेक्सुअल कांटेक्ट, जो ब्लड या ब्लड प्रोडक्ट के ट्रांसफ्यूजन या ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन की वजह से हुआ था। अब इसके symptoms क्या हैं? जीका वायरस के symptoms हैं फीवर, रैश, कॉन्जक्टिविटीज, मसल और जॉइंट पेन, मलेलेज और हेडेक। सो, और ज़्यादातर लोगों को इसका जीका वायरस का इन्फेक्शन तो जाता है पर उसके अंदर कोई symptoms डेवलप नहीं होता है। और जीका वायरस इन्फेक्शन होता है प्रेगनेंसी के दौरान, जो एक प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है माइक्रोसेफेल का, जो एक बॉर्न बच्चे में हो जाता है, जिसकी वजह से उसका जो हेड साइज होता है स्कल, वह नॉर्मल हेड साइज से छोटा होता है, जो कॉन-, कॉन्जेनिटल जीका सिंड्रोम भी जिसको कहा जाता है। इसका ट्रीटमेंट क्या है? डब्ल्यू एच ओ ने कहा है कि इसका अभी तक कोई वैक्सीन या कोई मेडिसिन भी नहीं है जीका वायरस के लिए, और सिर्फ फोकस है इसके रिलीविंग symptoms के लिए, जो रेस्ट, रिहाइड्रेशन और Acetaminophen for fever and pain के लिए है। सो, अब गवर्नमेंट के क्या क्या प्रोग्राम या इनिशिएटिव्स हैं रिलेटेड टू these. सो पहला है इंटीग्रेटेड डिसीज सर्विलांस प्रोग्राम, जो स्ट्रेंथन करता है या मेंटेन करता है डिसेंट्रलाइज लेबोरेटरी बेस्ड, जो लेबोरेटरी बेस्ड है IT enable disease surveillance system को, जो किसी एपिडेमिक प्रोन डिसीज को मॉनिटर करता है। दूसरा है national vector borne diseases central programme control programme. ये सेंट्रल नोडल एजेंसी है जो प्रिवेंट करता है और कंट्रोल करता है छः वेक्टर बॉर्न डिसीजेस को, जैसे कि मलेरिया हो गया, डेंगू हो गया, लिम्फेटिक हो गया, फिलेरियासिस, काला आजार हो गया, जापानीज इंसेफेलाइटिस और चिकनगुनिया हो गया इंडिया में। और तीसरा है राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम। ये एक इनिशिएटिव है नेशनल हेल्थ मिशन के अंडर में, जो सर्विलांस करता है माइक्रोसेफिल, जो system for monitoring birth defects, जो भी पैदा होने पे जो भी बर्थ डिफेक्ट्स होते हैं उनको मॉनिटर करता है, उसके लिए सर्विलांस है ये माइक्रोसेफिल सिस्टम। सो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और शेयर भी करें, और आप नए हो इस चैनल पर तो Optimistic Aspirant YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और पीडीएफ पाने के लिए मेरे Telegram चैनल Optimistic Aspirant को ज्वाइन करें। Thank you so much.